Hello learners, welcome back to my YouTube channel and इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ लेक्चर 88 जो मैंने MCQs की सीरीज स्टार्ट की हुई है UGC NET Commerce के लिए। ओके, और पार्ट 1 टू पार्ट 87 की जो वीडियोस हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है और ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। तो अगर आपने कोई भी पार्ट अभी तक मिस किया है तो आप लोगों को ज़रूर देखना चाहिए। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं। आपको देखिए ये क्वेश्चन दिया गया है स्टैट्स से रिलेटेड। मैं आपके लिए मिक्स्ड क्वेश्चन इसलिए लाती हूँ कि आपका जो है अच्छे से इंटरेस्ट भी बना रहे वीडियो में और आपको कॉन्सेप्ट की भी क्लैरिटी हो, इसीलिए डिटेल में डिस्कस कर रही हूँ। देखो, which of the following statements are correct, आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट इसमें से जो है करेक्ट है। फर्स्ट देखिए, in a perfectly symmetrical distribution mean, median and mode all are equal. That is mean, यहाँ पर मीन एक्स का बार है, okay, this one mean is equal to median is equal to mode, ये बिल्कुल करेक्ट है। आप लोगों को पता होना चाहिए जो भी परफेक्ट सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ध्यान रखना है सिमेट्री में होता है, परफेक्ट सिमेट्रिकल की बात हो रही है यहाँ पर, वहाँ पर मीन, मीडियन एंड मोड तीनों इक्वल होते हैं। ओके, अब हम आगे देखते हैं इन अ मॉडरेटली असिमेट्रिकल, अब क्या है moderately asymmetrical distribution, mean, median and mode are not equal, ये बिल्कुल करेक्ट है। अब आगे उसके फर्दर हम टू पार्ट्स की बात करते हैं, पॉजिटिवली स्क्यूड जो कि ज़्यादा स्क्यूड राइट की तरफ होता है, जिसकी टेल राइट की तरफ ज़्यादा होती है, उसमें ध्यान रखना mean is greater than median and median is greater than mode, ये ध्यान रखना। यानी कि पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे बड़ी वैल्यू किसकी रहती है, मीन की रहती है, फिर उसके बाद मीडियन की एंड देन मोड की। ओके, और अगर नेगेटिवली स्क्यूड है तो इससे क्या होगा, मतलब नेगेटिवली स्क्यूड का मतलब है वो लेफ्ट की तरफ है ज़्यादा, तो इसमें क्या होता है हमारा मीन स्मॉलर होता है मीडियन से एंड मीडियन स्मॉलर होता है मोड से। तो ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए ध्यान रखना बहुत ज़्यादा। अब देखिए इस क्वेश्चन से आपके काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए हैं और देखो कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे तो किसी भी टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली अटैम्प्ट कर पाओगे। ओके, तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं ऑल ऑफ दीज, ये तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स जो हैं बिल्कुल करेक्ट है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ये तीनों ही स्टेटमेंट क्या है हमारी करेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या आने वाला है, ऑल ऑफ दीज। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो आपकी डिफरेंट यूनिट्स हैं नेट कॉमर्स के लिए, like legal aspects of business, मैंने तीन, अ, तीन यूनिट्स जो हैं उनके वीडियोस लेक्चर स्टार्ट कर दिए हैं डिटेल में, तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको न्यूमेरिकल शॉर्ट न्यूमेरिकल्स आ जाते हैं बट आपको फॉर्मूला ज़रूर पता होना चाहिए। तो आपसे पूछा गया है 5 students obtain the following marks in stats. आपको 5 स्टूडेंट्स के मार्क्स दिए हुए हैं आपको क्या निकालना है? कॉफिशिएंट ऑफ रेंज। और एक चीज़ याद रखना, कॉफिशिएंट ऑफ रेंज निकालने का फॉर्मूला क्या रहता है? L minus S divided by L plus S. L का मतलब यहाँ पे हमारा किससे है? लार्जर वैल्यू से, और एस का मतलब क्या है यहाँ पे हमारा? स्मॉलेस्ट वैल्यू से। ये चीज़ ध्यान रखना, एल का मतलब क्या है? लार्जर वैल्यू, एस का मतलब है स्मॉलेस्ट वैल्यू। तो आप इसमें से जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो है हमारे पास 35, ओके, और सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है? 15। तो 35 माइनस 15, 35 प्लस 15, 35 माइनस 15 अगर हम लोग करते हैं तो हमारे पास क्या आता है? 20। और 35 प्लस 15 करते हैं तो हमारे पास क्या आता है? हमारे पास तब आता है 50। तो अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो 0.40 आंसर आएगा। So that will be our coefficient of range. क्या होगा हमारा coefficient of range? 0.40। Okay, next है question, which of the following statement is not correct. देखो करेक्ट पूछा हो या नॉट करेक्ट, दोनों में बहुत डिफरेंस है। सो आपने नॉट वर्ड का ध्यान रखना है एंड हर एक वर्ड को जो स्टेटमेंट्स वाले होते हैं, चाहे दूसरे क्वेश्चन भी है सिंपल, हर एक वर्ड को ध्यान से पढ़ना है। एक एक वर्ड की वजह से जो है मीनिंग चेंज हो जाता है, ठीक है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है। हम देखते हैं किससे रिलेटेड है। ये रिलेटेड है, आपने सुना होगा जो मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन होते हैं, जो मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन होते हैं उसके टाइप होते हैं। उसमें हम बात करते हैं एक एब्सोल्यूट मेजर ऑफ डिस्पर्शन, ठीक है, दूसरा absolute measure of dispersion and relative measure of dispersion. तो उन्हीं से रिलेटेड है, लेकिन आपको बताना चाहूँगी जो एब्सोल्यूट मेजर होता है डिस्पर्शन का, उसमें आप क्या करते हैं, एग्जैक्टली उसी हमें आंसर निकालते हैं सेम यूनिट में जिसमें हमें क्वेश्चन दिया, लाइक केजी में, इस फॉर्म में। और रिलेटिव में आपको पता है कंपैरिजन से रिलेटेड होता है, इसमें हम लोग रेशियो और परसेंटेज में आंसर निकालते हैं और रिलेटिव को ही हम कॉफिशिएंट ऑफ डिस्पर्शन भी बोलते हैं। तो अब आप यहाँ देखेंगे relative measure of dispersion refers to the variability stated in the form of ratio और परसेंटेज। ये बिल्कुल सही है। रिलेटिव मेजर ऑफ डिस्पर्शन में क्या होता है, ऐसी वेरिएबिलिटी जो कि स्टेट की जाती है in the form of ratio और परसेंटेज। ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। उसके बाद सेकंड है relative measure of dispersion is independent of unit of measurement. Independent मतलब इस पे हम इफेक्ट नहीं देखते, इसको सीधा हम रेशो और परसेंटेज में डिफाइन करते हैं। तो सेकंड वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है।
Absolute measure is also called coefficient of dispersion. ये वाला जो पॉइंट है ये नॉट करेक्ट है बिकॉज एब्सोल्यूट मेजर को नहीं, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था, रिलेटिव जो मेज़र होता है, रिलेटिव मेज़र, उसको हम लोग कॉफिशिएंट ऑफ डिस्पर्शन कहते हैं। सो ये वाली स्टेटमेंट जो है हमारी नॉट करेक्ट है और हमसे यही पूछा गया है। तो आपको पता होना चाहिए एब्सोल्यूट और रिलेटिव में क्या डिफरेंस है और इनके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है। जैसे एब्सोल्यूट में आपका रेंज आ जाता है, मीन डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, जबकि रिलेटिव में इनके कॉफिशिएंट की बात होती है, like coefficient of range, coefficient of mean deviation etcetera, ठीक है। नेक्स्ट है question, previous year is defined under which section of income tax act. मतलब जो प्रीवियस ईयर की जो हम बात करते हैं, जो कि असेसमेंट ईयर से पहले आता है, प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है जिस, जिसकी इनकम पर टैक्स लगता है, तो उसको कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया है और इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। ओके, ऑप्शन है section 3, section 9, section 7 and section 8। Next question देखिए, which of the following will be not taxable for not ordinarily resident. आपको ये बताना है इनमें से कौन सा जो है नहीं टैक्सेबल होगा किसके लिए, नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट के लिए। तो इससे पहले मैं आपको एक चार्ट दिखाना चाहती हूँ जिससे आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाए और इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन आए तो आप आंसर दे पाएँ। ओके, ये देखिए चार्ट टैक्स इंसिडेंस का। अब आप ये देखिए इनकम इंडिया में हो रही है, इंडिया से बाहर हो रही है, तो क्या-क्या अलग-अलग सिचुएशंस हैं और किस-किस के लिए टैक्सेबल होगा। तो हम थ्री, थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। जैसे आपको पता है रेजिडेंट को हम टू कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, ऑर्डिनरी एंड नॉट ऑर्डिनरी। और जो थर्ड कैटेगरी, अब आपकी जो अलग से कैटेगरी है वो है नॉन रेजिडेंट। तो अगर आपको मिल, मतलब पता चल जाए, आपको लिखा हुआ मिले income received in India whether accrued और अराइजन इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया, मतलब इनकम रिसीव आपको इंडिया में हो रही है, चाहे वो एक्रू और अराइज इंडिया में हुई है या आउटसाइड इंडिया, तो तीनों कैटेगरीज के लिए टैक्सेबल होगा, ठीक है। सेकंड में देखिए income deemed to be received, यहाँ पे डीम्ड वर्ड आ गया है जिसको हम माना जाता है, बाकी सारा फर्स्ट की तरह से ही है, तो इसमें भी यस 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 तीनों के लिए टैक्सेबल होगा। थर्ड देखिए इनकम एक्रूइंग और अराइजिंग इन इंडिया, मतलब उसका सोर्स या फिर हम कह सकते हैं एक्रू या अराइज इंडिया में हो रही है, चाहे इंडिया में हमें मिली है या आउटसाइड इंडिया, तो भी तीनों के लिए क्या होगा, टैक्सेबल। और फोर्थ में इसी का ही थर्ड का डीम्ड वर्ड आ जाएगा, इनकम डीम्ड टू एक्रू और arise in India whether received and whether received and accrued, okay, whether received in India और आउटसाइड इंडिया, मतलब एक्रू और अराइज डीम्ड हुआ इंडिया में, चाहे आपको रिसीव इंडिया में हुआ चाहे आउटसाइड इंडिया, तो अभी तीनों कैटेगरीज के लिए टैक्सेबल होगा। अब फिफ्थ देखिए, जो इनकम रिसीव और एक्रू और अराइज आउटसाइड इंडिया हुई है, इनकम रिसीव एंड एक्रू और अराइज आउटसाइड इंडिया, ठीक है, सब कुछ बाहर है, बट ऐसे बिजनेस से हुई है या ऐसे प्रोफेशन से हुई है जो कि इंडिया से कंट्रोल हो रहा है, तो ऑर्डिनरी और नॉट ऑर्डिनरी के लिए टैक्सेबल होगा, बट नॉन रेजिडेंट के लिए नहीं होगा।
सिक्स्थ केस देखिए, income receive and accrued और arise outside India from a business, ऐसा बिजनेस जो कि कंट्रोल कहाँ हो रहा है, आउटसाइड इंडिया, ठीक है, तो सिर्फ ऑर्डिनरी रेजिडेंट के लिए टैक्सेबल होगा सिर्फ। ओके, सेवन्थ है कि income receive and accrued और अराइजन आउटसाइड इंडिया, सब कुछ बाहर है from any other source. Sixth में आपने बिजनेस की बात की आउटसाइड इंडिया, इसमें अदर सोर्स है, तो भी सिर्फ ऑर्डिनरी रेजिडेंट के लिए टैक्सेबल होगा। अब एट्थ में देखिए, इनकम एक्रू और arise and received outside India in earlier years but later on remitted to India during the previous year, यानी कि पहले वाले सालों में हमें एक्रू या अराइज हुई थी और रिसीव हुई थी आउटसाइड इंडिया पहले वाले सालों में, बट प्रीवियस ईयर में इंडिया को रिमिट की गई है, तो यहाँ पे तीनों के लिए ही टैक्सेबल नहीं होगा, सिर्फ ये वाली कैटेगरीज ऐसी है जिसमें तीनों के लिए ही टैक्सेबल नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्वेश्चन पे आते हैं, नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट के लिए टैक्सेबल कब नहीं होगा ये बताना है। तो सबसे पहले देखो, income from salary accrued and received in India, तो ये तो तीनों के लिए होता है, तो इसके लिए टैक्सेबल होगा। सेकंड देखिए, profit of a hotel business at Melbourne, ये आउटसाइड हो गया ना इंडिया के, अलग कंट्री में है, तो इसमें जो है आपका क्या होगा, ये सिर्फ किसके लिए होता है, जब मैंने आपको बताया था बिजनेस भी आउटसाइड है ना इंडिया के, तो ये क्या कौन सा केस हो जाएगा, सिर्फ ऑर्डिनरी रेजिडेंट के लिए टैक्सेबल, नॉट ऑर्डिनरी के लिए नहीं होगा टैक्सेबल। तो हमारा आंसर ये आएगा, बट फिर भी मैं आपको थर्ड बता देती हूँ, income from transfer of a long term capital asset in India, तो ये तो डेफिनेटली हमारा तीनों के लिए होता है, तो हमारा आंसर सेकंड वाला आएगा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो डिस्कस किए हैं, अगर आपको किसी में कोई भी डाउट हो आप लोग पूछ सकते हो। Okay, thank you so much, keep learning and have a nice day.